ओम शांति। आज 28 July 2022 के बाबा के अनमोल मधुर महावाक्य सुनेंगे। आज की मुरली में बाबा कहे कि किन बच्चों की पालना यज्ञ से होती है, तो बाबा कहे जो बच्चे घर गृहस्थ में रहते हुए अपना सब कुछ सरेंडर कर देते हैं, गृहस्थ व्यवहार को निभाते हुए सदा शिव बाबा की सेवा में तत्पर रहते हैं, ऐसे बच्चे संपूर्ण ट्रस्टी बन जाते हैं। और ऐसे ट्रस्टी बच्चों की पालना जैसे यज्ञ से ही होती है। फिर बाबा ने कहा, तुम बच्चों को आज एक प्रतिज्ञा करनी है कि तुम्हें कभी किसी को दुख नहीं देना है, सबको सुख का रास्ता बताना है और सदा पढ़ाई में अथक होकर के रहना है। जो अथक होते हैं, बाबा कहे वो धीरे धीरे कर्मातीत अवस्था को प्राप्त कर लेते हैं। सुनते हैं बाबा के मधुर महावाक्य। ओम शांति। मीठे बच्चे, तुम्हें पढ़ाई में कभी थकना नहीं है, अथक बनना है। अथक बनना अर्थात कर्मातीत अवस्था को पाना। आज की मुरली से पहला प्रश्न है, तुम बच्चों ने अभी कौन सी प्रतिज्ञा की है और क्यों? उत्तर है, तुमने प्रतिज्ञा की है कि किसको भी दुख नहीं देंगे, सबको सुख का रास्ता बताएंगे। दूसरा प्रश्न है, किन बच्चों की पालना यज्ञ से होती है? उत्तर, जो अपने को ट्रस्टी समझते हैं, अर्थात पूरा दिल से सब कुछ सरेंडर करते हैं, वह रहते भी गृहस्थ व्यवहार में है, धंधा भी करते हैं, लेकिन ट्रस्टी है। तो जैसे शिव बाबा के खजाने से खाते हैं। आज की मुरली से पहले गीत है, तुम ही हो माता पिता तुम ही हो। ओम शांति। बच्चों को बाप मिला है और अब अनुभव से कहते हैं कि बरोबर कांटे से फूल और कोई बना नहीं सकते। भारत दैवी फूलों का परिस्थान था।
अभी कांटों का जंगल है। तुम बच्चे अभी जो सुनते हो वह महावाक्य सुनते हो। अभी जो भी सुनते हैं महावाक्य सुनते हो। यह सुनाने वाला ऊंच ते ऊंच बाप है ना, उनकी हर एक बात महान है। महान सुख का सागर है, महान ज्ञान का सागर है, महान शांति का सागर है। बच्चे अच्छी रीति समझ चुके हैं। आगे हर बात में कांटे थे, हर कर्मेंद्रिय से एक दो को दुख ही देते थे। अब हम खुद ही कर्मेंद्रिय से किसको दुख न देने की प्रतिज्ञा करते हैं। जैसे बाप दुख हरता सुख करता है, वैसे बच्चों को भी बनना है। कोई को भी दुख नहीं देना है। हर एक को सुखधाम का ही रास्ता बताना है। यह सब ब्रह्मा कुमार कुमारियां किसकी मत पर चलते हैं? श्रीमत पर। ब्रह्मा की मत गाई हुई है। यूं तो सभी को कह देते हैं गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णु, परंतु गुरु को फिर भगवान नहीं कहा जाता, उन्हों को देवता कहा जाता है। माता पिता भी उनको नहीं कह सकते। बाबा ने समझाया है, लौकिक माता पिता से तो अल्पकाल सुख का वर्षा मिलता है, वह मिलते हुए भी फिर पारलौकिक माता पिता को याद करते हैं। ब्रह्मा विष्णु शंकर को तो नहीं याद करेंगे, उनको माता पिता नहीं कहेंगे। वे तो सूक्ष्म वतनवासी है ना। उनको ब्रह्मा देवताए नमः, विष्णु देवताए नमः कहते हैं। इतने सब बच्चे किसको मात पिता कह न सके। स्वर्ग में लक्ष्मी नारायण को भी सब मात पिता नहीं कह सकते। यह पारलौकिक मात पिता के लिए गाए जाते हैं। बाबा कहे ये पारलौकिक मात पिता के लिए गाते हैं। तुम मात पिता हम बालक तेरे, बहुत करके आशीर्वाद कृपा बहुत मांगते हैं। अभी तुम बच्चे जानते हो बेहद का बाप कैसे आशीर्वाद अथवा कृपा करते हैं। ऐसे तो नहीं कहते हैं आयुष्मान भव, चिरंजीवी भव। बाप तो आकर सहज राजयोग और ज्ञान की शिक्षा देते हैं। आशीर्वाद व कृपा भक्ति मार्ग में ढेर देते हैं। एक दो अच्छी दृष्टि रखना, दया दृष्टि रखना, सो तो परमपिता परमात्मा के सिवाय कोई रख न सके।
ऐसे नहीं कोई देखने से देवता बन जाते हैं, नहीं। यहाँ तो यह पाठशाला है, पाठशाला में पढ़ना होता है। अभी तुम जानते हो वही निराकार इस साकार तन में आए हैं। मम्मा बाबा दादा यह कुटुंब हुआ ना, ईश्वरीय परिवार। इतनी बड़ी पाठशाला थोड़ा शहर से दूर होनी चाहिए। यहाँ भी देखो शहर से कितना दूर है, आबू में भी शहर से कितना दूर है, कितना सन्नाटा लगा हुआ है, क्योंकि हमें चाहिए ही शांति। हमको जाना है शांति धाम। शांति धाम किसको कहा जाता है, यह अब तुम समझते हो। आत्मा तो है ही शांत स्वरूप, मन को शांति चाहिए ऐसे नहीं कह सकते। आत्मा में ही मन बुद्धि है ना, आत्मा शरीर अलग अलग है। नाक कान आदि को शांति नहीं चाहिए, शांति चाहिए आत्मा को। आत्मा में ही सारा पार्ट भरा हुआ है। वह इमर्ज तब होता है जब शरीर मिले। आत्मा में ही सारा खेल भरा हुआ है। इतनी छोटी सी आत्मा में कितना पार्ट है, शरीर मिलने से ही वो पार्ट बजाएगी। बाबा कहे इतनी छोटी सी आत्मा में कितना पार्ट है, शरीर मिलने से ही वह पार्ट बजाएगी। यह भी अभी तुम जानते हो। बरोबर देवी देवता धर्म वाली आत्मा में ही चौरासी जन्मों का पार्ट है, यह अभी तुम जानते हो, सतयुग में नहीं जानेंगे। इस समय ही गाया जाता है हीरे जैसा जन्म अनमोलक, हाँ, कौड़ी बदले क्यों खोए। तो इस समय ही गाया जाता है हीरे जैसा जन्म अमोलक, क्योंकि तुम अभी ईश्वरीय औलाद बने हो। मम्मा बाबा कहते हो ना, अज्ञान काल में जो गाते थे, तुम मात पिता हम बालक तेरे, ये किसकी महिमा है, यह भी नहीं जानते थे। हाँ, मनुष्य तो ये भी नहीं जानते थे। तुम प्रैक्टिकल में अभी सुख घनेरे का वर्षा ले रहे हो। अभी समझते हो कि जन्म जन्मांतर शास्त्र पढ़ते भी नीचे ही उतरते आए। यह भी ड्रामा में नूंद है।
भक्ति करनी ही है, न भक्ति बदलनी है न ज्ञान बदलना है। भक्ति की बड़ी सामग्री है, वेद शास्त्र अथाह है। लिस्ट निकालो तो बड़ी लिस्ट हो जाएगी। सारी दुनिया में क्या क्या कर रहे हैं, कितने मेले मलाखड़े आदि होते हैं। अब बाप कहते बच्चे आधा कल भक्ति करते करते थक गए हो, इस पढ़ाई में तो थकने की बात ही नहीं, इसमें तो और ही खुशी होती है, क्योंकि यहाँ है कमाई। कमाई में कभी उबासी व झुटके नहीं आने चाहिए। धारणा कच्ची है, नॉलेज की वैल्यू का पता नहीं है तो सुस्ती आती है। बाप की याद में बैठने से भी बहुत कमाई होती है, इसमें थकना नहीं है। विवेक कहता है तुमको अथक जरूर बनना है। पुरुषार्थ करते अथक अर्थात कर्मातीत अवस्था को पाना है। पुरुषार्थ करते अथक अर्थात कर्मातीत अवस्था को पाना है। अब जो पुरुषार्थ करेंगे, माला कितनी छोटी है, प्रजा तो बहुत बनती है, बाप तो पुरुषार्थ कराते रहते हैं। कहते हैं फॉलो फादर मदर, बच्चे तो ढेर है ना, प्रजापिता ब्रह्मा के भी एडॉप्टेड बच्चे हैं ना, शिव बाबा के एडॉप्टेड बच्चे नहीं कहेंगे। प्रजापिता ब्रह्मा के सब एडॉप्टेड बच्चे हैं, शिव बाबा के तो अनादि बच्चे हैं, तो शिव बाबा के एडॉप्टेड बच्चे नहीं कहेंगे। शिव बाबा के बच्चे अर्थात आत्माएं तो हो ही। अज्ञान काल में भी शिव बाबा कहते रहते हैं, परंतु शिव बाबा कौन है, उनका क्या पार्ट है, ये कोई भी नहीं जानते हैं। शिव बाबा कहते मेरा भी ड्रामा में पार्ट नूंदा हुआ है, ऐसे नहीं जो चाहूं सो करूं, हमारा भी जो पार्ट होगा वही चलेगा ना। इसमें कृपा व आशीर्वाद मांगने की बात ही नहीं है। बाप जानते हैं कि बच्चों की पालना कैसे करनी है, ज्ञान और योग से। तुम्हारी पालना है ही ज्ञान और योग की। मुझे कहते ही है बाबा, क्योंकि रचयिता ठहराना तो जरूर बाबा कहेंगे। लौकिक माँ बाप होते हुए भी पारलौकिक बाप को याद करते हैं।
अभी तुम जानते हो पारलौकिक मात पिता ऐसे हुए हैं, हमको राजयोग सिखा रहे हैं। हाँ, शरीर निर्वाह तो सबको करना ही है, परहेज के लिए ये समझाया जाता है। अपवित्र कोई वस्तु नहीं खानी है। बाबा परहेज के लिए ये समझाते हैं, बच्चे अपवित्र कोई वस्तु नहीं खानी है। बाकी घर में तो रहना ही है, सरेंडर हो गया ना। बाबा ये सब कुछ आपका है। बाबा का सब कुछ समझकर चलते हैं तो वह जो खाते हैं सो यज्ञ का ही है। हम ट्रस्टी है, हम यज्ञ का खाते हैं, वो तो सतोगुणी ही है। बाबा कहे हम यज्ञ का खाते हैं वो तो सतोगुणी ही है। अगर अर्पण में नहीं है, अपने को ट्रस्टी नहीं समझते, तो फिर वह यज्ञ का नहीं हुआ। पहले तो अपने को ट्रस्टी समझना है। कुछ दिन पहले भी बाबा ने विशेष प्रवृत्ति मार्ग वालों के लिए ये बात कही थी कि संपूर्ण ट्रस्टी अपने आप को समझना है। तो जैसे कि उनकी परवरिश यज्ञ से ही होती है। मनुष्य कहते भी है कि ईश्वर ही सबको देने वाला है। देवताओं की पूजा करते हैं, समझते हैं उन्हों द्वारा मिलता है, गुरु से मिलता है, ऐसे भी समझते हैं, परंतु देने वाला सबको एक ही बाप है, सबका दाता एक है। भक्ति मार्ग में हर एक ईश्वर के पास ही इंश्योर करते हैं, समझते हैं दूसरे जन्म में मिलेगा। तुम भी सब कुछ बाबा के पास इंश्योर करते हो। यह शिक्षा मिलती है दूसरे जन्म के लिए। अच्छे कर्मों का फल मिलता है। ईश्वर अर्पणम करते हैं, ईश्वर को अर्पण अर्थात इंश्योर करते हैं। वह है इनडायरेक्ट और यह है डायरेक्ट। डायरेक्ट बाबा के पास इंश्योर कर देना, भक्ति में इनडायरेक्ट इंश्योर किया। वह परम पिता परमात्मा को जानते नहीं तो सब कुछ अर्पण नहीं कर सकते। यहाँ तो सब कुछ अर्पण करते हैं। बाबा कहते हैं अपने को ट्रस्टी समझो, तुम जो खाते हो वह समझो, हम शिव बाबा के यज्ञ से खाते हैं। संभाल भी करनी होती है, कोई तमोगुणी भोग लगा न सके। मंदिर में भी शुद्ध भोग लगता है, वह वैष्णव ही रहते हैं। विकारी तो सभी है, निर्विकारी श्रेष्ठ शरीर यहाँ आए कहाँ से?
निर्विकारी श्रेष्ठ शरीर यहाँ आए कहाँ से? लक्ष्मी नारायण के श्रेष्ठ शरीर है ना। भ्रष्टाचारी विकारी को कहा जाता है। अभी तुम बच्चे समझते हो हम मात पिता के सन्मुख बैठे हैं, जिनको आधा कल्प पुकारा है। आधा कल्प भक्ति करने वाले ही यहाँ आएंगे। बहुत तीखी भक्ति करते हैं। तुम बच्चों को फिर तीखा ज्ञान उठाना है। इतना अंदर से तीव्र वेग से जैसे ज्ञान को उठाना है। थोड़े में ही राजी नहीं होना है। कितनी पॉइंट्स दी जाती है समझाने के लिए। बुढ़िया तो इतना समझ न सके। इनको फिर बाबा कहते हैं तुम किसको सिर्फ यह समझाओ कि पारलौकिक बाप का परिचय है। बाबा कहे सिर्फ इतना समझाओ पारलौकिक बाप का परिचय है, तो उस बाप को याद करो। तुम भक्त हो, वह भगवान है। भगवान हो आज तुम मेरे को याद करो तो तुम मेरे मुक्ति धाम में आ जाएंगे। कृष्ण कहेंगे मेरे वैकुंठ धाम में आ जाएंगे। पहले तो निर्वाण धाम में जाना है। बाबा कहे पहले तो निर्वाण धाम में जाना है, तो जरूर निर्विकारी बाप को याद करना पड़े। कृष्ण भी देहधारी हो गया, उनको याद करना गोया पांच तत्वों के विनाशी शरीर को याद करना। यह तो भक्ति मार्ग हो गया। अब तुम बच्चे जान गए हो, क्या जान गए हो कि भक्ति का कितना विस्तार है। सेकंड में इस ज्ञान से स्वर्ग का वर्षा मिल जाता है। दिन के बाद रात और रात के बाद दिन। भक्ति है रात, ठोकरें खाते हैं ना, इसलिए नाम ही रखा है अंधियारी रात। जानते भी है ब्रह्मा का दिन ब्रह्मा की रात। विष्णु के लिए क्यों नहीं कहते? ये ज्ञान अभी मिलता ही तुम ब्राह्मणों को है, इसलिए ब्रह्मा के लिए गाया हुआ है। ब्रह्मा ही दिन और रात को जानते हैं। ब्रह्मा जानते हैं अब रात पूरी हुई, दिन होना है। ब्राह्मणों का दिन और रात, ये समझने की बात है ना। विष्णु ऐसे नहीं कहेंगे हमारी रात और दिन, तुम कह सकते हो। इस ज्ञान से ही हम इतनी ऊंच प्रारब्ध पाते हैं। बाबा कहे ये बात तुम ही कह सकते हो, इस ज्ञान से हम इतनी ऊंची प्रारब्ध पाते हैं। फिर यह ज्ञान गुम हो जाता है।
ड्रामा में ये शास्त्र आदि भी नूंदे हुए हैं, फिर वही शास्त्र बनेंगे, फिर द्वापर से वही शास्त्र बनेंगे, जिसके लिए कहते हैं परंपरा से चला आता है। ऐसे नहीं कि धरती से शास्त्र निकल आएंगे, बाप आकर सत्य बतलाते हैं। ये भक्ति मार्ग की सामग्री फिर से वही निकलेगी। बाबा कहे फिर से वही निकलेगी। बूढ़ी माताओं को यह भी याद करा दो। क्या याद करा दो? ऊंचे ते ऊंच है शिव बाबा जो परमधाम में रहते हैं, जहां आत्माएं रहती है वह है ऊंचा ठाव, मूल वतन। फिर सूक्ष्म वतन में है ब्रह्मा विष्णु महेश, ब्रह्मा विष्णु शंकर। फिर स्थूल वतन में आओ तो पहले लक्ष्मी नारायण का राज्य है, जो नई रचना बाप रच रहे हैं, पतितों को पावन बना रहे हैं। बाबा कहे ये बात बुढ़ियों को अच्छी तरह समझाओ। शिव बाबा निर्वाण धाम में है, फिर सूक्ष्म वतन में ब्रह्मा विष्णु शंकर है, फिर स्थूल वतन में आदि में आओ तो लक्ष्मी नारायण का राज्य है। और बाप ने ये नई रचना रची है, पतितों को पावन बना रहे हैं। कहते भी है पतित पावन आओ, तो जरूर सारी सृष्टि पतितों की है, उनको आकर पावन बनाते हैं। जो मेहनत करेंगे वही पावन दुनिया में आएंगे। मूल बात है अपने बाप को और घर को याद करना। सबको यही कहो, क्या कहो? हे आत्माएं अब घर जाना है, तुम आत्माओं को ले जाना है। शरीर तो सबके खत्म हो जाएंगे, आत्मा के नाते सब भाई भाई है, ब्रदर्स है, फिर शरीर के नाते भाई बहन है। बहुत मीठी मीठी बातें हैं। तुम यहाँ हॉस्टल में बैठे हो, तुम यहाँ के रहवासी हो। हॉस्टल में इसलिए रखते हैं कि बाहर का खराब संग न लगे। यहाँ तुमको निर्विकारियों का संग है। अच्छा, आज तो ब्रह्मा भोजन है, शिव बाबा तो खाते नहीं हैं, वह तो अभोक्ता है। देवताओं को ब्राह्मणों का भोजन अच्छा लगता है। बाबा कहे देवताओं को ब्राह्मणों का भोजन अच्छा लगता है। क्यों? क्योंकि इस ब्राह्मणों के भोजन से देवता बनते हैं। तो ब्राह्मणों के भोजन का कितना महत्व है, उनका बहुत असर पड़ता है।
तुम्हें पक्के योगियों का भोजन मिले तो बुद्धि बहुत अच्छी हो जाए। सारा दिन शिव बाबा की याद में रहकर कोई स्वदर्शन चक्र फिराते भोजन बनाए, ऐसे योगी चाहिए। बाबा को ऐसे योगी चाहिए। पवित्र तो बहुत होते हैं, विधवा माता अथवा कुमारियां भी पवित्र होती है, परंतु योगिन भी हो। योगिन के हाथ का बनाया हुआ भोजन मिले तो तुम्हारी बहुत उन्नति हो जाए। पांच सात ऐसे योगी बच्चे हो जो याद में रहकर भोजन बनाए, इससे तुम्हारी अवस्था बहुत अच्छी हो जाएगी, योग में बहुत मदद मिलेगी। इसलिए बाबा कहे ब्रह्मा भोजन ही सदा स्वीकार करना है। अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम सब रूहानी बच्चों की रूहानी मात पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते नमस्ते। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। आज की मुरली से धारणा के लिए मुख्य सार है। पहली पॉइंट, मात पिता को फॉलो करते हुए ज्ञान योग से सबकी पालना करनी है, उसी पालना में रहना है, ज्ञान योग में तीखे जाना है, ज्ञान योग में तीखा जाना है। दूसरी पॉइंट, पवित्र और योगिन के हाथ का भोजन खाना है। बुद्धि को शुद्ध बनाने के लिए भोजन की बहुत परहेज रखनी है। आज का बाप दादा का मधुर वरदान हम बच्चों के प्रति है, स्व परिवर्तन द्वारा विश्व परिवर्तन के निमित्त बनने वाले सर्व खजानों के मालिक भव। स्व परिवर्तन द्वारा विश्व परिवर्तन के निमित्त बनने वाले सर्व खजानों के मालिक भव। आपका स्लोगन है, बदला न लो बदल कर दिखाओ। स्व परिवर्तन से विश्व परिवर्तन। कई बच्चे सोचते हैं ये ठीक हो तो मैं ठीक हो जाऊं, ये सिस्टम ठीक हो तो मैं ठीक रहूं, क्रोध करने वाले को शीतल कर दो तो मैं शीतल हो जाऊं, इस खिटखिट करने वाले को किनारे कर दो तो सेंटर ठीक हो जाए। ये सोचना ही रॉन्ग है। पहले स्व को बदलो तो विश्व बदल जाएगा। इसके लिए सर्व खजानों के मालिक बन समय प्रमाण खजानों को कार्य में लगाओ।
आज का स्लोगन है, सर्व शक्तियों की लाइट सदा साथ रहे तो माया दूर से ही भाग जाएगी। सर्व शक्तियों की लाइट सदा साथ रहे तो माया दूर से ही भाग जाएगी। अच्छा, ओम शांति।